Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बार फिर से ऐसा काम किया है जिसकी वजह से वो चर्चा में फिर से एक बार आ गए हैं। आपको बता दें कि नीतीश कुमार एक बार फिर से अजीबोगरीब हरकत करते हुए नजर आए हैं और उनके इस हरकत का जो वीडियो है वो सोशल मीडिया पर खूब जमकर वायरल भी हो रहा है। आपको बता दें कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Bihar आकर Darbhanga एम्स का शिलान्यास कर रहे थे और इसी दौरान मंच पर नीतीश कुमार जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पैरों को छूते हुए नजर आते हैं। वो उनके सम्मान में उनके पैर पकड़ लेते हैं। हालांकि नरेंद्र मोदी इस सम्मान का बहुत अभिवादन करते हैं और नीतीश कुमार को पैर छूने से रोक लेते हैं, वो बीच में ही उनको पकड़ लेते हैं। लेकिन ये वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर खूब जमकर वायरल हो रहा है और एक तरफ नीतीश कुमार की खूब तारीफ भी हो रही है, उनके संस्कारों की तारीफ हो रही है कि नीतीश कुमार अपने संस्कार का परिचय बड़े ही सुंदर ढंग से दिए हैं कि वो मोदी के चरण में सीधे गिर जाते हैं, वो उनका इतना सम्मान करते हैं, ये उनके संस्कार का अद्भुत परिचय है। और आपको बता दें कि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि आखिर नीतीश कुमार दिन प्रतिदिन ऐसे क्यों होते जा रहे हैं। आपको बता दें कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार Darbhanga में मंच पर प्रधानमंत्री के पैर छूने के लिए झुके तो पीएम मोदी ने उनके हाथ पकड़कर रोक दिया और फिर हाथ जोड़कर उनका अभिवादन किया। इस दौरान मंच पर बीजेपी और जदयू के सीनियर नेता मौजूद थे। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। इससे पहले भी नीतीश कुमार मंच पर पीएम मोदी के पैर छूने के लिए झुक चुके हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बुधवार को Bihar दौरे पर थे। इस दौरान उनका Darbhanga में सरकारी कार्यक्रम था जिसमें उन्होंने Bihar के लोगों को 12,000 करोड़ से अधिक योजनाओं की तोहफा भी दिया। पीएम ने Darbhanga एम्स समेत स्वास्थ्य, सड़क, रेल एवं ऊर्जा क्षेत्र की 25 विकास परियोजनाओं का भूमि पूजन, शिलान्यास, लोकार्पण और शिलान्यास किया। इस समय मंच पर केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान, नित्यानंद राय, Bihar के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा समेत कई नेता मौजूद थे। आपको बता दें कि ये तीसरा मौका है जब नीतीश कुमार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पैर छुए हैं। इससे पहले जब दिल्ली में एनडीए संसदीय दल की बैठक हुई थी, उसमें भी Bihar के सीएम ने पीएम मोदी के पैर छूने की कोशिश की थी। हालांकि मोदी ने उन्हें पकड़ लिया था। हालांकि इसको लेकर तब नीतीश कुमार को Bihar के विपक्षी नेताओं के द्वारा आलोचना का सामना करना पड़ा था। इसके अलावा लोकसभा 2024 के चुनाव प्रचार के दौरान जब नीतीश कुमार और पीएम मोदी एक साथ मंच पर बैठे हुए थे, उसी समय पीएम मोदी ने अभिवादन के लिए सीएम की ओर अपना हाथ बढ़ाया तो नीतीश कुमार ने अपने हाथ उनके पैर तक बढ़ा दिए थे, जिसका वीडियो खूब शेयर किया गया था। आरजेडी ने नीतीश कुमार पर हमला भी बोला था। तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद जब तीसरी बार मोदी Bihar के राजगीर में नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन करने पहुंचे थे, उस दौरान भी सीएम नीतीश कुमार भी उनके साथ थे। जब पीएम मोदी नीतीश कुमार के पास में बैठे हुए थे, तब अचानक से नीतीश ने उनका हाथ पकड़ लिया और उंगली चेक करने लगे। इस घटना का वीडियो भी खूब ज्यादा वायरल हुआ था। Darbhanga में आयोजित इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ने भोजपुरी लोक गायिका शारदा सिन्हा को श्रद्धांजलि दी। उन्होंने लालू सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि नीतीश कुमार से पहले कोई भी सरकार गरीबों के स्वास्थ्य को लेकर तनिक भी चिंतित नहीं थी। आपको बता दें कि इस बार नीतीश कुमार चर्चे में इसलिए हैं क्योंकि नीतीश कुमार ने एक बार फिर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पैर छूने का कोशिश किया और हालांकि नरेंद्र मोदी ने पैर छूने से नीतीश कुमार को रोक लिया। उन्होंने इस सम्मान का अभिवादन करते हुए उनके हाथ पकड़ लिए, हाथ जोड़ लिए और इस तरीके से नरेंद्र मोदी ने उनका अभिवादन किया। लेकिन ये जो वीडियो है ये खूब ज़्यादा वायरल हो रहा है और नीतीश कुमार को लेकर कई तरह की चर्चाएं हो रही हैं कि नीतीश कुमार को आखिर क्या हो गया है, वो बार-बार नरेंद्र मोदी के चरणों में क्यों गिर जाते हैं, वो इतने बड़े सम्मानित पद पर होने के बावजूद भी नरेंद्र मोदी का पैर क्यों छूते हैं। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि नीतीश कुमार का संस्कार है, ये उनका मैनर है कि किस तरीके से वो अपने से बड़े प-, पद पे बैठे या फिर गरिमा में बड़े, हर चीज में बड़े व्यक्ति का कितने सुंदर ढंग से आदर करते हैं, सम्मान करते हैं। बाकी आप इस पर क्या कहिएगा, अपनी राय जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। आप देख रहे थे Sach Talks, मैं थी आपके साथ डॉली पांडे। धन्यवाद।